Hello friends, welcome to my YouTube channel pro creators. मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 2024 में कैसे आप अपनी google ads की कैंपेन को रन करेंगे जिससे कि आपको ज़्यादा व्यूज़ आएंगे कम कॉस्ट में, ठीक है, और आप ज़्यादा अच्छा रिजल्ट यहां पर ले पाएंगे। तो दोस्तों कंप्लीट पूरा ट्यूटोरियल आपको मैं यहां पर बताने वाला हूं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लो, क्योंकि इस चैनल पर आपको यूट्यूब के रिलेटेड वीडियोस, google ads के रिलेटेड वीडियोस सारी आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी, ठीक है। तो देखिए मैं स्टार्टिंग में आपको ओवरव्यू देता हूं कि मैं आपको यहां पर क्या चीजें क्लियर करने वाला हूं वीडियो में। देखिए सबसे पहले अगर आप एक बिगिनर हैं, ठीक है, और आपको ये भी नहीं पता है कि यहां पर जीमेल का अकाउंट कैसे बनाना है, कैसे google ads का अकाउंट बनता है, ठीक है, उसके लिए डिफरेंट वीडियो है, सबसे पहले आप उसे वॉच कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन अगर आपका google ads का अकाउंट बना हुआ है और आप चाहते हैं कि आपको अच्छे तरीके से कैंपेन को रन करना है जिससे आप ज़्यादा व्यूज़ ले पाएँ, तो इस वीडियो को जरूर आप फुल देखना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इसकी जो वीडियो की हम स्टार्टिंग करेंगे वो यहीं से करेंगे कि google ads की कैंपेन को कैसे रन करना है, ठीक है। अब क्लियर हो गया, ये पूरा ओवरव्यू रहने वाला है। और एंड में मैं आपको वो भी चीज बताऊंगा कि बिड स्ट्रेटेजी, मतलब कि देखिए कैंपेन तो हर कोई आपको बता सकता है कैसे लगानी है, मैं कुछ और एडवांस चीजों के साथ आपको ये भी बताऊंगा कि आपको बिड को कैसे कस्टमाइज करना है जिससे कि आप कम पैसों में ज्यादा व्यूज को लेंगे, ठीक है। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और वहां से जाकर डिटेल में देखते हैं कि कैसे हमें करना है google ads की कैंपेन को रन। तो अभी हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो यहां पर देखिए जो google ads का सारा इंटरफेस आएगा आपका सामने, जिससे कि आप यहां पर कैंपेन को लगाएंगे वो इस तरीके से आएगा, ठीक है। अब यहां पर आप कैसे आ सकते हैं मैं थोड़ा सा आपको ओवरव्यू बताता हूं। देखिए हमने यहाँ पर google ads पर जैसे आप गूगल पर सर्च करेंगे देन आप google ads इंडिया पर चले जाएंगे। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं देन आपको सिंपली यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करना है, ठीक है। अपनी जीमेल अकाउंट से जैसे आप साइन इन कर लेंगे देन उसके बाद आपका यहाँ पर ये वाला आपके सामने इंटरफेस डैशबोर्ड आ जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया। देन अब यहां से देखिए हम न्यू कैंपेन पर करने वाले हैं क्लिक, ठीक है। न्यू कैंपेन पर क्लिक करके देन आपको न्यू कैंपेन पर फिर से क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप क्लिक करते हैं हम यहाँ पर लगाने वाले हैं यूट्यूब वीडियो की एड, ठीक है। तो हमें यहाँ पर create a campaign without goals guidance पर जाना है, देन हमें यहाँ पर वीडियो पर क्लिक करना है, उसके बाद वीडियो व्यूज पर ही रहने देना है। देखिए इसमें थोड़ा सा डिफरेंस बता देता हूँ। वीडियो व्यूज में क्या होगा कि आपका देखिए अगर यूट्यूब आपकी मतलब गूगल आपकी वीडियो को यूट्यूब पर कितने लोगों तक दिखा रहा है वो मैटर नहीं करेगा, उसमें से कितनों ने आपकी वीडियो पर क्लिक किया उसके हिसाब से आपके पैसे कटेंगे कॉस्ट पर व्यू के, ठीक है। लेकिन एफिशिएंट रीच अगर आप कर देते हैं इसमें इस तरीके से आपके पैसे कटेंगे कि कितने थाउजेंड लोगों तक आपकी वीडियो पहुंची है, क्लिक किया नहीं किया वो अगली बात है, लेकिन इसमें सिर्फ इंप्रेशंस के पैसे कट होंगे। तो हमें चाहिए कि अगर कोई क्लिक करे तभी हमारे पैसे कट हों, ठीक है। वीडियो व्यूज पर कर दिया, देन हमें कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। देन उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर हमारी यहाँ से पूरी कैंपेन का पूरा सेटअप अब हमने स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। ध्यान से देखिए, जल्दी जल्दी से कवर करने की कोशिश करूंगा, इस तरीके से लगाना है ताकि आपको अच्छा रिजल्ट मिले। तो कैंपेन नेम, अब मान लीजिए कि ये मेरा सेकंड एक व्लॉग चैनल है, ठीक है, इसको आप सब्सक्राइब कर लेना नीचे जाकर। यहाँ पर मैं अभी सिंगापुर, मलेशिया, दुबई घूम कर आया हूँ, तो सारे अच्छे अच्छे व्लॉग्स आपको मिल जाएंगे। तो वो मान लेते हैं कि हमें यहाँ पर लगाना है देखिए यूनिवर्सल स्टूडियो का, जो कि सिंगापुर की एक फेमस प्लेस है, इसकी हमें ऐड लगानी है, ठीक है। मैंने क्या किया, यहाँ पर कैंपेन का नेम दे दिया अब यूनिवर्सल स्टूडियो, ठीक है। इसे मैं यहां पर रख लेता हूं।
यूनिवर्सल एंड उसके बाद स्टूडियो, ठीक है। इसका मैंने कैंपेन का नेम ये वाला लिख दिया। एंड बिड स्ट्रेटजी देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पर पहले से आ, मतलब सिलेक्टेड है, target CPV cost per view. यहाँ पर आपको क्या करना है, अब देखिए दो तरीके से आप अपने यहाँ पर बजट को सेट कर सकते हैं। देखिए डेली में क्या होगा कि आपके डेली इतनी अमाउंट कट हो जाएगी। ये अगर आप बड़ी कैंपेन लगा रहे हैं तो इस तरीके से लगा सकते हैं। अब अगर आप बिगिनर हैं, ठीक है, और ऐसा नहीं है कि बड़ी अमाउंट का कैंपेन टोटल नहीं लग सकता, वो भी लग जाएगा। इसमें एक बेनिफिट भी है, वो भी मैं आपको समझाता हूँ। अब मान लीजिए आप एज ए बिगिनर कितने की एड लगाने वाले हैं, मान लीजिए हम टू थाउजेंड की एड लगाते हैं, ठीक है, टू थाउजेंड की लगा दी। अब आपको स्टार्ट डेट हमारी आज की हो जाएगी, एंड्स कब हो रही है, यहाँ पर टू वीक्स आप वीक को चूज कर सकते हैं, नहीं तो एंड की आप डेट को चूज कर सकते हैं। मैं कि मेरी इतने दिनों में ऐड चले, ठीक है। अब मैंने फाइव डेज की ऐड लगाई, डेली का बजट बन गया फोर हंड्रेड रुपीज, ठीक है। तो ऐसे लगाने का बेनिफिट क्या है, देखिए फर्स्ट डे फोर हंड्रेड जाएगा, सेकंड जाएगा, थर्ड जाएगा, फोर्थ डे जाएगा। जिस दिन आपका लास्ट फोर हंड्रेड बचा होगा ना, आपकी बिड और ज्यादा ये लो करके दिखा देगा, क्योंकि देखिए इसको माल काटना होता है। हिंदी में बता दूं ना कि जैसे आपकी दुकान पर कोई चीज पड़ी हुई है, शाम तक आप सोचते हैं यार ये भी निकाल ही दूं, सस्ते में निकल जाए, कोई इशू नहीं है। इस तरीके से google ads का जो मैंने एक्सपीरियंस की है चीजें, ठीक है, ऐसे कुछ चीजें होती हैं। यहाँ पर यह भी जो लास्ट डे होता है ना, उसमें आपकी बिड बहुत ज्यादा नीचे चली जाती है, तो कैंपेन टोटल रखकर आप उसको फाइव डेज के लिए लगा सकते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। देन उसके बाद देखिए नेटवर्क्स में हमें कुछ नहीं छेड़ना है। देन उसके बाद आप अपनी लोकेशन को चूज कर सकते हैं, लैंग्वेजेस को एंड रिलेटेड वीडियोस, ठीक है। यहाँ पर रिलेटेड वीडियोस क्या है, आप अपनी कोई भी टू वीडियो साथ में लगा सकते हैं ऐड के। तो यहाँ पर मान लीजिए मैं ये लगा देता हूँ, यहाँ पर मरलाइन की एक वीडियो है, ठीक है, मेरे पास, इसको हमने कॉपी किया, देन हमने यहाँ पर एक पेस्ट कर दिया, ठीक है। सेकंड हम कोई और लगा देते हैं, जैसे दुबई में डेजर्ट सफारी गया था, इसको मैंने कॉपी किया, ठीक है, और यहाँ पर लगा दिया। अब देखिए होगा क्या, यहाँ पर आपकी मेन वीडियो की ऐड चलेगी, उसके साथ में ये दो वीडियोस को रिकमेंड कर देगा, मतलब वो, वो वाली ऐड आपकी इन दो वीडियोस को रिकमेंड कर देगी, ठीक है, क्लियर। देन आपको डन पर कर देना है क्लिक, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आगे हमें ऑप्शन आ रहा है मल्टी फॉर्मेट एड्स का, इसको आपको अनटिक कर लेना है, ठीक है। देन उसके बाद एडिशनल सेटिंग्स पर जाकर डिवाइसेस को आपको यहाँ पर जाकर and TV screen and tablets को अनटिक कर देना है, मतलब कि आपकी एड सिर्फ कंप्यूटर एंड मोबाइल फोन्स पर ही दिखाई देगी, ठीक है, क्लियर हो गया। अब फ्रिक्वेंसी कैपिंग आपको कुछ नहीं करना है, ये सारी चीजों को ऐसे ही छोड़ देना है। यहाँ पर अब आपको एड ग्रुप का नेम डालना है, जैसे हम डाल देते हैं इसका, वैसे मैंने लिख दिया सिंगापुर लिख दिया, ठीक है। और उसके बाद अब आपको डेमोग्राफिक्स, मतलब कि आप किन किन लोगों की एज को, मतलब कौन से लोगों के वो मेल है फीमेल है, एज के according, parental status, household income के अकॉर्डिंग आप वीडियो दिखाना चाहते हैं, अपनी एड के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। लेकिन अगर आप सभी को टिक रहेंगे तो यहाँ पर वेल एंड गुड रहने वाला है, ठीक है। ऑडियंस सेगमेंट भी आपको कुछ चूज नहीं करना है, कीवर्ड्स कुछ नहीं डालने हैं, प्लेसमेंट नहीं डालनी है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हैं, वैसे डालने को आप यहाँ पर ऑडियंस सेगमेंट भी डालिए, कीवर्ड्स भी डालिए, लेकिन कीवर्ड्स अगर आप पाँच सौ से ज्यादा डालेंगे तब आपके जाकर कुछ बिड में फर्क पड़ेगा, नहीं तो जितनी ज्यादा आप इस एड को लिमिटेड करते जाएंगे ना, उतना ज्यादा क्या होगा, आपके फिर कॉस्ट भी बढ़ जाएगी। मतलब कि अगर आप उसको बताने लगेंगे कि नहीं यार मुझे ना बस ये ये वाली दुकानों पर ही अपना सामान बेचना है, ठीक है, लेकिन अगर उसके पास पूरा प्लेटफॉर्म है कि सभी दुकानों पर बेचना है तो वो हर एक को दिखा देगा और उसमें उसकी मेहनत इतनी नहीं लगेगी, ठीक है। लेकिन इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं आपको इससे कुछ भी सिलेक्ट नहीं करना है, ठीक है। अभी इंप्रेशन भी देखिए कितने आपको दिखाई दे रहे हैं, थ्री पॉइंट नाइन बिलियन। अब देखिए आपको यहां पर अपनी यूट्यूब वीडियो जिसकी आप ऐड लगाने वाले हैं उसकी यहाँ पर लिंक को पेस्ट करना है, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्या किया, इसको कॉपी कर दिया, देन उसके बाद यहाँ पर जाकर इसको कर दिया पेस्ट, ठीक है। अब क्लियर, यहाँ पर पेस्ट करने के बाद हमें लगानी है इन फीड वीडियो एड, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से एड हमारी शो होगी, ठीक है। ये मोबाइल फोन में, ये आपके पीसी में ऐसे आएगी और ये आपके देखिए टैबलेट में ऐसे दिखेगी, ठीक है। क्लियर हो गया। अब इसकी हेडलाइन हमें डालनी है। तो देखिए अब हम डायरेक्टली पूरा कंट्री का नेम भी नहीं डाल सकते और किसी ब्रांड का नेम नहीं डाल सकते। जैसे देखिए अगर हमारी वीडियो होती अमेजॉन पर, मैं आपको एग्जांपल के लिए समझा रहा हूँ, ठीक है। अमेजॉन हमने ऐसे लिख दिया, तो हम जब इसको ऐड को अप्रूव करने के लिए डालेंगे उसके बाद उसमें आ जाएगा ट्रेडमार्क का एरर, ठीक है। मतलब कि क्या है कि अमेजॉन वर्ड पर किसी का पहले से कॉपीराइट है तो हम उस पर अपनी ऐड नहीं चला सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर अगर अमेजॉन पर लगानी चाहते हैं हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, अमेजॉन, ठीक है, मतलब जैसे समझ भी आ रहा है और उसका ट्रेडमार्क वाला वो हमारा कीवर्ड भी साथ में बीच में ना आए, ठीक है। अब अगर हमें लगाना है सिंगापुर, ठीक है, तो हम ऐसे लगा सकते हैं सिंगापुर, ठीक है, ऐसे हमने लगा दिया, या फिर एक ई डाल दी, ठीक है, जिससे कि ये पता चल गया कि हमारी है तो सिंगापुर की एंड सिंगापुर व्लॉग वन, ठीक है, ये हमने इसका टाइटल डाल दिया। एंड डिस्क्रिप्शन में हम डाल देते हैं, देखिए वॉच, वैसे मैं कुछ डाल रहा हूँ बेस्ट मोमेंट्स, ठीक है, ऐसे मैंने डाल दिया वैसे करके। तो देखिए जो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन डालना चाहते हैं वो आप डाल सकते हैं एंड उसके बाद अपना टाइटल डाल सकते हैं, ठीक है। मैंने रैंडमली वैसे ही डाल दिया है, आप अपने अकॉर्डिंग फिर टाइटल को सेट कर सकते हैं। अब देखिए आपको बिड कितनी दिखाई दे रही है। अब कहेंगे भाई ये तो बहुत ही ज्यादा है, 0.55, मतलब कि आपके पचवंजा मतलब कि 55 पैसे के आपके यहाँ पर एक व्यू का चार्ज पड़ रहा है, मतलब एक रुपए में आपके दो व्यूज भी नहीं आ रहे हैं, वो भी महंगे आ रहे हैं, एक रुपया दस पैसे में आपको दो व्यूज मिल रहे हैं, ठीक है। अब महंगा है तो मैं तो आपको बताने वाला हूं कि कम पैसों में कैसे ऐड चलेगी, वरी मत कीजिए, इसके बाद वही पता चलने वाला है, ठीक है। अभी के लिए आपको क्या करना है, सिंपली यहां पर 0.55 डालकर देन आपको क्रिएट कैंपेन पर कर देना है क्लिक, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर आपको व्यूज एंड इंप्रेशन सारे दिखाई दे रहे थे कि कितने आपको इसमें व्यू मिल जाएंगे, ठीक है, मतलब कि वो सारे इंप्रेशन हैं, सब कुछ आपको दिखाई दे रहा था, वहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है। देन हमें यहाँ पर क्या किया, कंटिन्यू टू कैंपेन पर क्लिक कर दिया। अब देखिए हमारी जो एड है वो यहाँ पर क्रिएट कैंपेन हो चुकी है, पॉलिसी रिव्यू होगी, ठीक है, एक दो दिन कहे जाते हैं, लेकिन कुछ सात आठ घंटों के बीच में ही आपकी एड चल पड़ती है, ठीक है। व्यूज उसके बाद आने उस पर स्टार्ट हो जाते हैं, देन आपके अकाउंट में फंड होना चाहिए, ठीक है। और बैलेंस को कैसे ऐड करना है, मैंने उस पर डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको भी देख लेना अगर आपको नहीं पता है कि google ads में पैसों को कैसे ऐड करते हैं, ठीक है। क्लियर। अब देखिए ये हमारी ऐड लग चुकी है। अब हम बात करने वाले हैं बिड स्ट्रेटजी की, कि कैसे आपको बिड को स्ट्रेटजी को सेट करके अपनी कॉस्ट को कम लेकर आना है और ज्यादा व्यूज को लेना है, ठीक है। अब हमारा एक पार्ट हो गया, अब हम ये सेकंड पार्ट में है वीडियो के। तो अब देखिए उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको यहां पर इसके होम पर चले जाना है। जैसे आप चले गए, देखिए आपको यहां पर कैंपेन दिखाई दे रही है, ठीक है। आपको यहां पर क्या करना है, कैंपेन को जाकर पॉज कर देना है, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या किया, कैंपेन को पॉज कर दिया, क्लियर। होम पर जाकर कैंपेन की पॉज, थोड़ा धीरे से बता रहा हूं ताकि आपको समझ आ सके। देन आपको इसी कैंपेन पर क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक किया, अभी देखिए कैंपेन पॉज्ड है लेकिन यहाँ पर इसका क्या चल रहा है, एड ग्रुप अभी भी चल रहा है। मतलब कि ये हम अप्रूव करवाने के लिए हमने सिर्फ कैंपेन को पॉज किया है। मतलब हम इतने पैसों में हम कह रहे हैं गूगल को कि हम इतने पैसे आपको दे देंगे, क्योंकि कोई इशू नहीं है, आप हमारी एड को अप्रूव कर दो। तो अब आपको करना क्या है, अब आपको सिंपली वेट करना है कि कब आपकी एड अप्रूव होती है, ठीक है। जैसे फिर एड आपकी अप्रूव हो जाएगी, यहां पर आपको उसे चेक कैसे करना है, देखिए फिर से मैं होम पर चले जाता हूं। जैसे आप होम पर आएंगे आपको यहां पर कैंपेन दिखाई देगी, इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे देन आप एड्स एंड एसेट्स में जाएंगे, यहां पर एड्स वाले ऑप्शन में देखिए आपको यहां पर अंडर व्यू अभी लिख कर आ रहा है, यहां पर फिर एलिजिबल एंड कैंपेन पॉज लिख कर आ जाएगा। देन जैसे यहां पर एलिजिबल हो जाता है फिर आपको क्या करना है, सबसे पहले एड ग्रुप्स में जाना है, ठीक है। एड ग्रुप्स में जाने के बाद फिर आपको यहां से अपनी बिड को कर देना है चेंज, ठीक है। इसे आप स्टार्ट कर लीजिए सेवनटीन पैसा से, ठीक है। मान लीजिए हमने सेवनटीन पैसा से इसको स्टार्ट कर लिया। तो ये मैं बाद में बता रहा हूं, जैसे एड अप्रूव हो जाएगी उसके बाद फिर आपको कैंपेन को चलाने से पहले बिड को कम लेकर आना है। उसका क्या मतलब हुआ, पहले हमने ज्यादा पैसे दिखाकर अप्रूव करा लिया, अभी हम ये कह रहे हैं भाई मैं गूगल मैं तुझे सिर्फ सतारह पैसे दूंगा, तू मेरी एड चलवा दे, ठीक है। अब अगर देखिए आपने यहां पर कर दिया, देन उसके बाद आप फिर से यहां पर जाइए एंड अपनी कैंपेन को क्या कर दीजिए, इसको फिर से एनेबल कर दीजिए, ठीक है। अब हम सपोज कर रहे हैं कि एड हमारी क्या होगी, अप्रूव हो चुकी है। देन फिर इस पर आने स्टार्ट होंगे व्यूज, ठीक है। तो जब इस पर व्यूज आने स्टार्ट हो जाएंगे तो देन आपको चेक करना है कि व्यूज जैसे इस तरीके से आपको शो करेगा, इंप्रेशंस, व्यूज एंड कितनी कॉस्ट लग रही है, ठीक है, क्या उसका एवरेज सीपीवी मतलब कि पर व्यू का कितने पैसे डिडक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो देन आपको चेक करना है, अगर तो इतने पैसे में ज्यादा ही व्यूज आने स्टार्ट हो जाएं देन आप इसे और कम कर सकते हैं। लेकिन अगर यहां पर आपके इसमें कम आ रहे हैं या फिर आ ही नहीं रहे हैं तो धीरे धीरे बिड को इंक्रीज करके देख सकते हैं। मान लीजिए सेवनटीन पैसे में नहीं है, ट्वेंटी ले जाइए, twenty two, twenty three, twenty five ले जाइए, थर्टी तक भी ले जाइए अगर व्यूज नहीं आ रहे हैं। जैसे आने स्टार्ट हो गए, मान लो ज्यादा ही आ रहे हैं, तो आप उसे क्या कर सकते हैं, व्यूज को अपने सॉरी अपनी कॉस्ट को जो आपकी बिड है उसको फिर डाउन लाना स्टार्ट कर सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको चार पांच दिन कहा, उतने प्रोसेस में आप काफी ज्यादा बिड स्ट्रेटजी को वहां पर कर लेने की चीज है, ठीक है। बाकी मैंने बिड स्ट्रेटजी पर एक और कंप्लीट वीडियो फुल भी बनाई हुई है, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में है, तो उसे भी आप वॉच कर लेना, ठीक है। पूरी चीजें आपको वहां पर भी समझ आ जाएंगी, ठीक है, क्लियर। अब इस तरीके से देखिए आप अपनी एड को रन करना है, कैंपेन बनानी है, ऐसे बिड स्ट्रेटजी का वर्क करना है, तो ये पूरी चीजें मैंने आपको बताने की पूरी कोशिश की है। होप सो वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। और अगर चैनल पर नए हैं फिर से कहता हूं सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। एंड और किन टॉपिक्स पर आपको वीडियोस चाहिए, ठीक है, यूट्यूब वीडियो एडिटिंग की चाहिए, फोटो एडिटिंग की चाहिए, या फिर कोई और टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए, google ads की कोई और वीडियो चाहिए, वो आप कमेंट कर देना, मैं उस पर रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। और ये वीडियो कैसी लगी है जरूर बताना, कोई क्वेरी आती है उसे आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए अब जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी नेक्स्ट वैल्यूएबल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय।